दोस्तो काम बोलेगा चेनल से मैं राजीश वर्मा अगर डबल डोर फ्रेज यूस करते हैं और कूलिंग नहीं कर पा रही हैं तो मैं इस वीडियो में बताऊंगा डबल डोर फ्रेज के पीछे कूलिंग नहीं करने की कई बार काफे सिंपल छोटी सी वज़ा होती है जिसे यहां फ्रेज के पीछे चेक करेंगे कि एक टाइमर लगा होता है टाइमर की अटक जाने की वज़य से जो कंप्रेसर है वो नहीं चल पाती है दोस्तो इस कंडिशन में शिंपल आपको बस इतना ही करना है छोटा सा एक पेजकस या टेस्टर लेनी है उस पेजकस या प्लम सॉल कर सकते हैं बहुत सिंपल बहुत असान होती है सबसे पहले तो चेक करनी है आपकी टाइमर कहां पर है यहां पर हम देख पार है जो टाइमर है उस टाइमर में एक छेद की जैसे दीख रही है चलिए मैं यहां पर दिखाता हूं यह देख पा रहे हैं आप उसको थोड़ा सा और जूम करके दिखाता हूँ वीडियो विल्कुल ध्यान से देखिएगा शाफी शोटी सी पेच कस लगाने के लायक ही जगा होती है देख पा रहे हैं चलेव दिखा देथें ये ये जो छोटी से बिल्कुल जो जगा है यहाँ पर देख पा रहे हैं इसमें इसी पेचकस लगानी है और पेचकस लगाकर आप इसको थोड़ा सा घुमा देंगे चले घुमाते हैं यह देखे इस तरीके से घुमा देंगे तो कई बार जो है टाइमर अटक जाती है जिसकी वज़े से कंप्रेसर नहीं चलता है तो टा हुआ है